सिद्ध कामना क्रिया क्या है सिद्ध कामना क्रिया वो क्रिया है 15 मिनिट की जिसके माध्धम से आप 24 घंटे में कभी भी अपनी चेतनमन की जाह को और चेतनमन में पहुंचा सकते कई मित्र कहते हैं कि संजियोनी क्रिया का अभ्यास करने की कोशिश करता हूँ कर नहीं पाता हूँ छूट जाती बहुत संचेप में पहली चीज मैं यही कहना चाहूँगा कि आप यानि हर मनुष इस प्रतिवी पर अपने मन का गुलाम और जन्मों जन्मों से मन की गुलामी करते हुए हम आये हैं हम कभी अपने मालिक अपने मास्टर नहीं बन सके we could never be our masters and even today we are not our masters we are slaves of our desires and all our desires are the manifestations of the faculties of our mind जिसे मन गएते हैं यानि मन तरह तरह के जालों में हमें उल्जा देता है और मैं आप से कहूँ यह स्वभाविक है कि ध्यान में आपका मन नहीं लगता है क्यों क्योंकि ध्यान का अर्थ है मन की मौत ध्यान का अर्थ है मन के जालों से मुक्त हो जाना ध्यान का अर्थ है मन का मालिक बन जाना तो जिसके तुम मालिक बनना चाहोगे वो आसानी से तुम्हें अपना मालिक बनना देगा वो तो बिरोध करेगा ही वो तो आपको तरह तरह से बटकाएगा ही वो तो तरह तरह से बाधा पैदा करेगा ही तो एक और मन बाधा पैदा करने की अपनी स्वाभाविक आदत नहीं छोड़ेगा लेकिन अगर आपको उस पर विजय पानी है तो आपको भी उतना ही संकल्प करना पड़ेगा कि ये बाधा करे लेकिन फिर भी मैं आदे घंटे के लिए संजीवनी क्रिया के नाम पर बैठूँगा वो बाधा करे वो आपको डराए वो चाटन करे वो भ्रम पैदा करे आपको हटाए लेकिन आप अपना संकल इतना जारी रखे कि मोटी मोटी बात मैं इतना ही कह सकता हूँ कि अपना समय एक पक्का कर ले और इस्थान पक्का कर ले और दूसरी बात कहना चाहता हूँ कि यथा संभो सोकर उठने के बाद जितना जल्दी से जल्दी इसको कर सकते हैं मैं नहीं कह रहा हूँ कि सोकर कब उठे लेकिन जब भी सोकर आप उठते हैं सबसे पहला काम आप संज्यूनी क्रिया के लिए रखे तब आपको सफलता मिलने में सीगरता उपलब्द होगी दूसरी बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि मैं ध्यान में प्रवेश करके रहूँगा मैं परम आनंद को पाकर ही रहूँगा इसका प्रगाड संकल्प आपके औचेतन मन में पैदा हो जाना चाहिए ये प्रगाड संकल्प आपके और शेतन मन में कैसे पैदा होगा सिर्फ रात को मैंने बताया जब आप सोने जाते हैं विश्तर पर लेट गए हैं और जो आप पाना चाहते हैं भौतिक जगत की या जो भी आपकी आकांग्शा है पाने की उसको दोहराते दोहराते सोना है तो उसको दोहराते दोहरात कि मैं ध्यार में प्रवेश करके रहूँगा, मैं परम आनन्द को प्राप्त करके रहूँगा, कम से कम पाँच बार मन ही मन, मन ही मन, मन ही मन, इसी संकल्ब को दोहराते विए सोजाएं, बहुत बड़ा चमतकार होगा, धीरे धीरे एक न एक दिन ये आपके ओचेतन मन को लिया आपके, तो समझ लेना बाकी सारी चीजें तो इसके पीछे पीछे चलियाएंगी, परम आनन्द को पाने का संकल्प आपका पूरा होने लगा, फिर बचता क्या है, ये छोटी मोटी आक अंग्शा हैं तो अपनी आप पुरी हो जाएंगी आपकी, ये संकल्प आपके चमतकार होने लगा है, और शेतनमन अपने आप, आपके इस काम को सरल बना देगा, अब मैं तीसरी बात कहना चाहता हूँ, जैसा मैं हमेशा आप से कहता हूँ कि भगवान से उन्हें ध्यान में प्रवेश करने की 112 विदियां दी, और आज तक इस प्रतिवे पर उसके बाह विदियों में से एक-एक विदि के प्रयोग से अभ्यास से बहुत गहनता से गुजरा हूँ, अभ्यास करने के लिए ही नहीं, उनका बायोलोजिकल साइंटिफिक एक्स्प्रिमेंटेशन करने के हिसाब से, और तब मैं बहुत गहरी छान बीन परिक्षण के बाद इस निस कारी होगा, इसके पीछे बहुत मात्पून कारण है, जिन्होंने भी जाना है, जिन्होंने भी पाया है, जिन्होंने शरीर को भीतर से देखा है, सुक्ष्व शरीर का और आत्म का अनवो जिन्हें उप्लब्ध हुआ है, उन सारे लोगों के अनवो का सार है, मेरे अपने व उद्धी के तल पर जीता है, बुद्धी प्रधान हो गया है हराद में, तो उसकी चेतना, उसकी कांसेस्नेस, उसकी प्राण उर्जा, 99 परशंट कहां केंद्रित रहती है, बुद्धी में, और ध्यान का सारा उद्देश ये है, कि अपनी प्राण उर्जा को आत्मा पर केंद होता है, वो व्यक्ति उतना ही अधिक बुद्धिमान होता है, वो व्यक्ति उतना ही अधिक जीवन में असाधारन से पलता प्राप्त करता है, वो व्यक्ति धीरे धीरे आत्मस्त होने की इस्तिति में पहुंचता है, और परमानंद को उपलब्द होता है, तो ध्यान का उद आत्मा से कोई संबंद नहीं है, जिनों ने आपके बींग को भीतर से जाना सारे संबुधों का अनुभो मेरा अनुभो कहता है, बुद्धी का आत्मा के साथ सिधा कोई संबंद नहीं है, बुद्धी का हिर्दय से संबंद है, हिर्दय एक और तो आपके आत्मा से जुड़ा हुआ है दूसरी और बुद्धी से जुड़ा हुआ है बुद्धी से सीधे आत्मा पर नहीं जा जा सकता है जो चेतना आपकी बुद्धी पर केंद्रित है उसको पहले बुद्धी से हिर्दय पर लाना पड़ेगा और जब बुद्धी से हिर्दय पर चेतना आ जाएगी तब स्वाभाविक रूप से आत्मा की तरफ सरक्टना उसके लिए साज, शरल और सुगम हो जाएगा तो ये जो चेतना 24 घंटे आपकी घूमती रहती है बुद्धी के इर्दिगिर्द मस्तिस्क केंदर्थ हो गई है जैसा मैं हमेशा कहता हूँ आज कल प्यार भी आप करते हैं तो बुद्धी से सोच विचार के हिर्दे का काम भी बुद्धी से ले रहे हैं बुद्धी से क्या नहीं कर रहे हैं आप यहां तक कि मनोब ज्यानिक कहते हैं कि बुद्धी से ही 90% मेथुन का कारे कर रहा है 21 सबीक आदमी वो बहुत खतरनाग है वही हर तरह की विच्षप्तता है हर तरह का पागल परने हर तरह का विकार हर तरह की हिंसा उपद्रो अशान्ति तनाव इस्ट्रेस सब का कारण है तो क्या परेडाम होगा और उससे जुद्र पिनेसलाव होता है वह भी नहीं मिलेगा तो अगर मस्तिस्क से मैथुन करेंगे तो एक तो मस्तिस्क खराब होगा और दूसरे मैथुन से जो तृपती मिलती है जो बैलोजिकल उसकी बेनेफिट से उससे भी आप बंचित हो जा बुद्धी से चेतना को हिर्दे पर लाना है, और बुद्धी से चेतना को हिर्दे पर लाने के लिए कम से कम आधे घंटे तो चेतना को हिर्दे की ओर करिए, फिर धीरे धीरे वो अपने आप हिर्दे केंदर थोने लगेगी, अंदिम कारण जिसके करण मैंने इसे चुना है आपके लिए ये हिर्दय केंद्र आपके सुक्ष्म शरीर का सबसे महत्वपूर्ण आयाम है आपके संपूर्ण जीवन का केंद्र ही हिर्दय है हिर्दय की पहली धड़कन के साथ आप अस्तित्तु में आते और अंतिम धड़कन के साथ आप संसार से विदा हो जाते इस पहली धड़कन और अंतिम धड़कन के बीच में ही आपका सारा जीवन है इसलिए जो जीवन का केंद्र है हिर्दे उस पर केंद्रत विधी को मैंने ध्यान विधी के रूप में 21 सदी के आदम के लिए चुना है सारी दुनिया के 21 सदी के आदम के लिए इस से ज़्यादा महत्पूर्ण उपयोगी और कोई दूसरे ध्यान की विधी नहीं है दूसरी बात Biologically हिर्दे से ही आपके सारे शरीर में रक्त कसंचार होता है और जब आप हिर्दे पर ध्यान के इंद्रित करते हैं तो ध्यान के विज्ञान का सार है जिस पर भी आपका ध्यान जाता है जहां आपका ध्यान रहता है जिस पर आप ध्यान करते हैं वो स्वस्थ होता है ससक्त होता है और शक्तिशाली होता है जैसे बच्चे का ध्यान करेंगे बच्चा स्वस्थ होगा ससक्त होगा शक्तिशाली होगा फूल पौधों का ध्यान करेंगे, उनमें अच्छे फूल निकलेंगे, तो अगर हिर्दे पर आप कम से कम हर रोज आदे गंटे ध्यान के इंदरित करेंगे संजीव निक्रिया के मद्यम से, तो आपका हिर्दे जहां से संपुरूल सरीर में रक्त संचार होता है, आपके हिर्दे और रक्त से संबंधित कोई भी बिमारी आपकी जिन्दगी में कभी नहीं आ सकती, ध्यान ही उसका सबसे बड़ा उपचार कर देगा झाल